Good morning students, welcome to Agrasen PG College online classes. कल के लेक्चर में हमने पढ़ा था एप्लीकेशन ऑफ Computer Graphics और कलर मोड्स। आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ Computer Graphics, कि Computer Graphics की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्यों ये महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो आप जैसे वर्ड से समझ में आ रहा होगा इम्पोर्टेंस, इम्पोर्टेंस का मतलब महत्वपूर्ण, Computer Graphics की आवश्यकता इतनी क्यों ज़्यादा पड़ी कि हमने इसका यूज़ किया। तो इसमें पहला वर्ड, पहला जो पॉइंट है वो है graphics speak better than word. अब थोड़ा सा आप इस पर गौर करेंगे तो समझ में आ जाएगा। Graphic speaks better than word मतलब क्या है, ग्राफिक वर्ड मतलब टेक्स्ट से अच्छी तरह से समझा सकता है किसी भी चीज़ को, किसी भी सेंटेंस को ग्राफिक्स में ज़्यादा अच्छी तरह से क्लियरिटी से समझाया जा सकता है, ये इसका अर्थ। सेकंड पॉइंट जो है राइजिंग इंटरेस्ट। राइजिंग इंटरेस्ट का मतलब ये है कि ग्राफिक्स के द्वारा यूज़र का अधिक से अधिक इंटरेस्ट जगाया जा सकता है स्टडी के अंदर। वो कैसे? क्योंकि एक मान लीजिए अब आपके पास सौ लाइन का टेक्स्ट है कोई, उसको पढ़ने में टाइम भी लगता है और बोर भी हो जाते हैं। और उसी की जगह अगर कोई पिक्चर है, कोई ग्राफिक्स है, तो उसमें समय भी कम लगेगा और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट लगता है, आनंद आता है उसको देखने में, देख देख के आगे पढ़ने में। तो ग्राफिक्स के माध्यम से हम किसी भी टेक्स्ट को बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और उसमें इंटरेस्ट जगा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इम्प्रेसिव मैटर। इम्प्रेसिव मैटर का मतलब यहाँ पर है कि ग्राफिक्स के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्टिव और इफेक्टिव टेक्स्ट को बनाया जा सकता है। जैसे मान लीजिए कि कुछ भी आपको लिखना है, कुछ भी, तो उसको एक डायग्राम के थ्रू समझाना है तो उसमें ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है, और टेक्स्ट में समझेंगे तो कम समझ में आएगा। तो इसीलिए ग्राफिक्स का यूज़ किया गया और इसीलिए बोला गया इम्प्रेसिव मैटर, मतलब कम से कम स्थान में और बहुत आसानी से किसी भी टेक्स्ट को, मैटर को समझाया जा सकता है। ठीक है, जैसे हमने स्टार्टिंग में एक डायग्राम देखा था थोड़ी देर पहले सी एम वाई के, तो उसमें अगर मैं थ्योरी में लिख रहा था उसकी जगह मैंने दिखाया, एक डायग्राम दिखाया रेड, ग्रीन और ब्लैक, ब्लू, और ऐसे ही cyan, magenta, yellow and black. तो उसमें आपको ज़्यादा समझ में आया होगा कि हाँ ये तीन कलर का यूज़ करते हैं और इसमें हम चार कलर का यूज़ करते हैं और इसके कलर कॉम्बिनेशन क्या-क्या बनते हैं। ठीक है, तो next point is efficiency summary, मतलब ग्राफिक्स के द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा टेक्स्ट को समरी फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जा सकता है। मतलब एक तो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया सौ लाइन का टेक्स्ट है, ठीक है, उसको पढ़ने में टाइम कितना लगेगा, उसकी जगह पे केवल एक सिंबल मैं बना देता हूँ, एक ग्राफिक्स बना देता हूँ, एक ड्रॉ बना देता हूँ, डिज़ाइन बना देता हूँ, तो उसको पढ़ने में और समझने में बहुत कम समय लगेगा और बहुत आसानी से आप उसको समझ पाएंगे। जैसे नॉर्मल से है, एक आप पिक्चर क्लिक करें, ठीक है, और उस पिक्चर को आप किसी को सेंड कर दें तो ज़्यादा समझ में आएगा। और एक आप उसको पूरा टेक्स्ट लिखो कि मैं यहाँ गई थी घूमने, मैं वहाँ गया था, मैंने ये किया, मैंने वो किया, ऐसा किया, मैंने वैसा किया, तो उन सबको समझने में बहुत टाइम लगता है, उसको लिखने में, समझने में। उसकी जगह एक ग्राफिक बना के एक पिक्चर क्लिक किया, आपने डाल दिया, तो ज़्यादा से ज़्यादा समझ लेंगे कि आप वहाँ गए थे और आपने ये काम किया यहाँ पे ऐसा, ठीक है। नेक्स्ट है ऑन आइडेंटिटी। ग्राफिक्स अपने आप को आइडेंटिटी प्रोवाइड करता है, ये बताता है कि मेरा काम क्या है, मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, ठीक है। जैसे आप एग्जांपल ले लीजिए, एक बड़ी कंपनी है रिलायंस ले लें, एप्पल ले लें, तो आप अगर सिंपल एप्पल लिख दोगे तो हर कोई नहीं समझ पाएगा कि ये क्या है। एप्पल सिंपल वो पढ़ेंगे, ये पढ़ने का वर्ड है एक एप्पल, ठीक है। अगर इसी की जगह एक एप्पल का जो एक लोगो है वो अगर आप देखेंगे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा समझेंगे कि अरे ये एप्पल कंपनी का है, ठीक है। तो वो कंपनी को आइडेंटिफाई कर रहा है कि ये कंपनी है एप्पल। और अगर मैं टेक्स्ट में एप्पल लिख दूंगा तो केवल क्या होगा, वो एप्पल का मतलब है कि हाँ सेब लेना है बाई चांस। तो वो क्या है, आइडेंटिटी बताता है लोगो। जैसे अग्रसेन कॉलेज का एक लोगो है, ठीक है, तो अग्रसेन का कॉलेज का जो लोगो है वो अपनी आइडेंटिटी बता रहा है कि ये क्या है, अग्रसेन कॉलेज है, ठीक है। तो ये ग्राफिक्स क्या करता है, आइडेंटिटी को क्लियर करता है कि क्या आइडेंटिटी है किसकी, ठीक है। अब नेक्स्ट है आपका advantage of computer graphics. Advantage of computer graphics का मतलब है क्या क्या इसके लाभ हैं, क्या क्या इसके फ़ायदे हैं ग्राफिक्स के। तो सबसे पहला फ़ायदा है, इसके लाभ हैं इंक्रीज प्रोडक्टिविटी। इंक्रीज प्रोडक्टिविटी का मतलब ये है कि जो भी आप प्रोडक्ट बना रहे हैं, ठीक है, उसकी ज़्यादा से ज़्यादा अगर ग्राफिक्स में आप उसको एडवर्टाइज करेंगे तो वो क्या होगा, इंक्रीज होगी उसकी प्रोडक्टिविटी, ठीक है। सेकंड है टूल प्रोवाइड, मतलब ग्राफिक्स के जो सॉफ्टवेयर आते हैं, जो प्रोग्राम्स आते हैं, उसमें प्री डिफाइंड टूल्स आते हैं जिनकी हेल्प से हम किसी भी प्रकार के डिज़ाइन को बहुत आसानी से समझ सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपको एक घर का मैप बनाना है तो उसमें पहले से टूल आते हैं, जैसे किचन का आ जाएगा, बेडरूम का आ जाएगा, बेड आ जाएगा, बालकनी आ जाएगा, तो उन सबको आप आसानी से ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कहलाते हैं pre defined tools. Moving pictures, graphics की हेल्प से हम मूविंग पिक्चर्स बना सकते हैं। मूविंग पिक्चर जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको एग्जांपल दिया था कि कार्टून्स हम बना रहे हैं, पबजी सॉफ्ट गेम खेल रहे हैं। पबजी में क्या है, पबजी में तो मूविंग पिक्चर्स ही हैं। पबजी में आपने देखा होगा अलग अलग लोकेशन पे ले जाते हैं अपने जो ऑब्जेक्ट है उसको, और वहाँ से कभी नीचे कुदाते हैं, कभी बंदूक से उसमें गोलियाँ मारते हैं, कभी हम कार में बैठ के जा रहे हैं, तो वो सब क्या है, मूविंग पिक्चर्स हैं, ठीक है। तो वो किसकी द्वारा बनाई जाती हैं, ग्राफिक्स के माध्यम से बनाई जाती हैं। नेक्स्ट है स्टोर कॉम्प्लेक्स ड्राइंग, मतलब कंप्यूटर के अंदर ग्राफिक्स के माध्यम से बनाई गई कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन को आसानी से स्टोर किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका मेक साउंड इफेक्ट, मतलब किसी भी ग्राफिक्स में साउंड इफेक्ट डाले जा सकते हैं। इसका बेस्ट एग्जांपल आप मान लीजिए, जैसे अभी मैंने बताया थोड़ी देर पहले पबजी गेम ही है, उसमें साउंड भी आते हैं अलग अलग तरीके से, ठीक है, तो वो साउंड इफेक्ट डाल सकते हैं। एक आप मान लीजिए मैरिज या कोई भी वीडियो है, आजकल सबसे ज़्यादा अभी वो तो बैन हो गया है, नहीं तो उससे पहले चलता था टिकटॉक। तो टिकटॉक में क्या था, साउंड चल रहा है पहले, कोई भी गाना सॉन्ग ले लेते थे, कोई भी वॉइस ले लेते थे और उसमें फिर अपनी वीडियोस बनाते थे। तो वो यही है कि ग्राफिक्स में साउंड इफ़ेक्ट्स हम बहुत आसानी से और बहुत इजीली डाल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका less space taken. Less space taken words अपने आप खुद को बता रहा है, मतलब कम से कम स्थान लेता है स्टोर होने में, ठीक है। मतलब ग्राफिक्स आप बनाते हैं तो बहुत छोटी सी जगह में कोई भी मैटर को हम स्टोर कर सकते हैं, बहुत कम जगह हमको चाहिए होती है मेमोरी की। जबकि टेक्स्ट अगर मैं लिखता हूँ तो बहुत ज़्यादा जगह चाहिए होती है। अब जैसे मान लीजिए अभी यहाँ पे मैं जो पढ़ा रहा हूँ आपको, यहाँ पे मैंने आप केवल एक क्या है ग्राफिक्स के रूप में मैंने पॉइंट आउट किए हैं, ठीक है, तो कम स्पेस में हो गया। और एक इसी जगह मैं पूरा थ्योरी लिखूँ कि इंक्रीजिंग प्रोडक्टिविटी ये होता है ये होता है, ठीक है, तो इसमें स्पेस ज़्यादा लगता है, ठीक है। तो ये हुए आपके एडवांटेज। नेक्स्ट है हमारा डिसएडवांटेज ऑफ कंप्यूटर ग्राफिक। तो जब भी किसी भी चीज़ के, किसी भी सॉफ्टवेयर के, किसी भी टेक्स्ट के कुछ एडवांटेज हैं तो उसके डिसएडवांटेज भी होते हैं। तो डिसएडवांटेज, पहला डिसएडवांटेज है कॉम्प्लेक्सिटी। मतलब कभी-कभी ग्राफिक्स इतनी कॉम्प्लेक्स हो जाती है कि उसको समझना बहुत ही भारी हो जाता है। किसके लिए? जैसे जो बना रहा है उसके लिए तो इजी है, लेकिन जिसने नहीं बनाई है और वो उसको डायरेक्ट देखता है, ठीक है, तो उसके लिए कॉम्प्लेक्स हो जाता है। नेक्स्ट है हार्डवेयर कॉस्टली। हार्डवेयर कॉस्टली का मतलब है कि जो कंप्यूटर ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा और कॉस्टली हार्डवेयर रिक्वायर्ड है। जैसे क्योंकि इनके सॉफ्टवेयर जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा स्पेस के या फिर स्पेस लेते हैं, एम बीज़ के, जी बीज़ के आते हैं, तो इनके लिए हार्डवेयर भी ज़्यादा चाहिए हमें। जैसे हार्ड डिस्क हमें ज़्यादा चाहिए, जो कम से कम आजकल जो चल रही है एक टेराबाइट वो चाहिए, ठीक है। इसके लिए रैम भी ज़्यादा चाहिए, फिर इसके लिए लैपटॉप की पिक्चर क्वालिटी विजुअलाइजेशन ज़्यादा चाहिए, ठीक है। इसके सी आर टी जो एल ई डी है वो अच्छी क्वालिटी की चाहिए। तो इसलिए इसमें जो सॉफ्टवेयर में चलाए जाते हैं तो उनके लिए हार्डवेयर भी बहुत कॉस्टली होते हैं। नेक्स्ट है टेक्निकल इश्यूज। टेक्निकल इश्यूज़ का मतलब ये है कि जब भी आप ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं तो उसकी टेक्निकल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास टेक्निकल नॉलेज नहीं है किसी भी ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर की तो आपको प्रॉब्लम्स आएंगी, ठीक। नेक्स्ट है आपका डिफाइन द मोशंस.
इसमें मोशंस को, आपके इमोशंस को, आपके जो भी बिहेव हैं उसको डिफाइन करना पड़ता है। जब तक आप डिफाइन नहीं करेंगे तब तक आप इसमें आगे काम नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में इतना ही है। कल के लेक्चर में हम पढ़ेंगे एग्जाम्पल ऑफ Computer Graphics.